हाई एवरीवान वेलकम बैक टू मैं चैनल सो वीडियो के टाटल से आपको पता चल ही गया है कि मैंने नाइका से कुछ समान ओर्डर किया है क्योंकि वहाँ पे पिंक फ्राइडे सेल चल रही थी तो खोल के दिखाती हूं मैं आपको कि मैंने क्या-क्या ओर्डर किया है पहला मैं भी 10% ओफ विचल रहा था तो मैंने इसे खरीद लिया और इस तरह से हैं इसकी कलर्स मैंने इसमें पीच कलर मंगवाया है मैं आपको थोड़ी सी इसकी पिगमेंटेशन दिखा देती हूँ सो कुछ इस तरह से है इसकी पिगमेंटेशन तो काफी अच्छी आईशाड़ पैलेट लगी मुझे ये और ये ट्रैवल फ्रेंडली भी है सो I like this नेक्स्ट मैंने नाइका से कुछ स्किन केर के प्रड़क्ट्स मंगवाई हैं जो की बिलकुल नियू है बट मुझे ट्राइग करने थे तो first मैंने मगवाई है ये बॉरोप्लस की ऐलोवेरा जेल मैं मेक अप करती रहती हूं और मेकअप के साथ स्किन केर भी बहुत ज़्यादा जरूरी है तो इसलिए मैंने कुछ स्किन केस्ट रप्री मगवाई है और ये ऐलोवेरा जेल बहुत ज़धा अच्छी लगी मुझ next में आडर की है चार कुल नो स्टिप्स मेरे यहां पर ब्लैकिट्स हो जाते हैं तो उसको रूमूव करने के लिए मेने स्टिप्स का सहरा लेना चाहती हूं क्योंकि उतरते ही नहीं है मेरी ब्लैकेट्स तो मैंने इसे लिए इसे ओर्ड किया है लेट सी कि ये कैसा वर्ड करेगा अब नेक्स्ट मैंने ओर्ड की है एक न्यू अंडर आई क्रीम ये एक न्यू ब्रैंड शूख होड़ा था इस ब्रैंड का नेम है पिलग्रिम मैं आपको यहाँ पर का नेम मैंशन कर दोंगी अगर मैं कुछ गल्द परनाउंस कर रही हूँ तो तो इस तरह से है इस क्रीम की पैकेजींग और इस तरह से मिलेगी आपको अंडर आई क्रीम इस आई क्रीम का जो टेक्च्चर है ना बहुत लाइट वेट है यू किन सी कितने अच्छे से ब्लेंड हो रहा है और इसकी फ्रेगनर्स भी कमाल किया So I love this आई क्रीम इस क्रीम को मैंने इसलिए ओर्डर किया है क्योंकि इस पे मेंशन है कि इसमें रेटन ओईल है और विटामिन सी भी है जो कि अंटर आई के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है तो इसलिए मैंने इसे ख्रीदा है Next मैंने ओर्डर किया है कलरबाड का नेल पेंट रिमोवर इसके बारे में बहुत सारी रिव्यू देखे थे मैंने नाइका पे तो मैंने इसको देखते ही, you know, order कर दिया क्योंकि इसके उपर लिखा था कि ये आईस क्रीम की तरह है कूलिंग देती है तो मैंने सुचा यहाँ चलो ट्राइ करती हूँ So इस क्रीम का जो टेक्स्चिर है वो बिलकुर सिमिलर है पॉंड्स की लाइट मॉस्राइजर क्रीम की तरह इस क्रीम को अप्लाई करने के बाद आपको बहुत नठना सा फेल होता है स्कीन पर एंड स्कीन बहुत ज़्यादा रिफ्रेश लगती है लास्ट बट नाट लीस्ट यहाँ पर मैंने और्डर किया है वाओ का कोकोनेट मिल्क शैम्पू मैंने आद तक कभी भी वाओ के कोई भी प्रड़क्त ट्राइग नहीं किया स्थी प्रड़क्त के जोबी प्राइजिंग है वो आपको डिस्क्रिप्शन मर्क्स में मिल जाएगी और discount price आपने screen पे mention होते वे देखी लिए है तो मैं मिलती हूँ आपसे अपनी next video के साथ बाई बाई